Rajasthan के पोखरण में एक ही देवता की पूजा हिंदू भी करते हैं और मुसलमान भी। बाबा रामदेव जी को भगवान विष्णु का अवतार मानने वाले हिंदुओं का कहना है कि ये कलयुग में कल्कि अवतार लेकर आए हैं। मुस्लिमों का मानना है कि ये उनके पीर के पीर रामा शाह पीर हैं। हर साल यहाँ मेला लगता है। मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र से लोग पैदल पहुँच जाते हैं। बताया जाता है कि पोखरण के राजा अजमल एक बार द्वारिका गए। वहां उन्होंने मन्नत मांगी कि कृष्ण जैसा बेटा पैदा हो जाए। कुछ साल बाद उनकी पत्नी मेनाल देवी ने लड़के को जन्म दिया। यही बाद में जाकर रामदेव जी के नाम से मशहूर हुए। तैंतीस साल की उम्र में ही इन्होंने समाधि ले ली थी। बीकानेर के राजा ने Ramdevra में मंदिर बनवा दिया। तब से पूजा भी जारी है और इबादत भी। पाकिस्तान के सिंध में भी रामदेव जी का मंदिर है। वहाँ हिंदुओं के बड़े धर्म स्थलों में इसे माना जाता है। मुस्लिमों का मानना है कि मक्का के पीरों में से एक पीर ये भी हैं। उन्होंने हमेशा गरीबों और कमज़ोरों के लिए काम किया, हमेशा मुस्लिमों के साथ रहे। बाद में इन्हें संत का दर्जा दिया गया। Ramdevra में इनकी समाधि भी है। यहाँ हिंदू मुस्लिम का यकीन अलग-अलग है, लेकिन झगड़े वाली कोई बात नहीं। कुछ नेताओं ने सियासत की कोशिश की थी, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सकी। यहाँ लगने वाले मेले में लाखों लोग आते हैं। यकीन है कि पैदल पहुँचने वाले की मन्नत पहले पूरी होती है। यहाँ आने वालों को जतरू कहा जाता है। मेले में आने वालों की सेवा करना भी पुण्य माना जाता है। उन्हें खाना, दवाई, कपड़े सहित रहने के इंतजाम करवाए जाते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.